हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं Maruti Suzuki Ignis sigma variant का। तो बेस वेरिएंट गाड़ी है, इसी का रिव्यू करेंगे इस वीडियो में, जानेंगे इसके फीचर्स और on road price के बारे में। इसमें जो वेरिएंट आते हैं वो जान लेते हैं। सिग्मा, डेल्टा, जीटा और अल्फ़ा इसका टॉप वेरिएंट है। और इसमें आपको डेल्टा ऑटोमेटिक, जीटा ऑटोमेटिक और alpha automatic, alpha dual tone और जीटा डुअल टोन में भी अवेलेबल है। टोटल नौ वेरिएंट आते हैं इसमें। अगर आप लेना चाहते हैं, फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प दिए गए, साथ में इंडिकेटर, यू शेप में आपको क्रोम ग्रिलें दी गई हैं। इसका मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। इसमें लोअर बम्पर आपको ब्लैक ही मिलता है, सिल्वर फिनिश मिलेगी आपको। फॉग लैम्प इसमें नहीं आते, कंपनी फिटेड आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं। बेस वेरिएंट गाड़ी है, स्टील व्हील मिलते हैं। अगर आप व्हीलों की बात करें तो 175 65 और 15 इंचज़ के व्हील दिए गए हैं, स्टील व्हील मिलते हैं, ट्यूबलेस रेडियल टायर मिलते हैं आपको। व्हील कवर नहीं मिलेंगे आफ्टर मार्केट, आप इसमें लगवा सकते हैं व्हील कवर। तो टोटल इसमें नौ वेरिएंट आते हैं, जिसमें ऑटोमेटिक और डुअल टोन में, और ये सब मिला के टोटल इसमें नौ वेरिएंट में अवेलेबल है ये गाड़ी, जिसका रिव्यू कर रहे हैं बेस वेरिएंट है। और ये साइड प्रोफाइल देख रहे हैं आप, गाड़ी साइड प्रोफाइल से बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। आ, बात कर लेते हैं अब इसके डायमेंशन की, तो इसमें आपको
सैंतीस सौ एम एम की इसकी लेंथ है।
विड्थ है सोलह सौ नब्बे एम एम की और हाइट है इसकी पंद्रह सौ पचानवे एम एम की हाइट है। व्हील बेस है इसका चौबीस सौ पैंतीस एम एम का व्हील बेस है। बात करेंगे टर्निंग रेडियस की, तो 4.7 मीटर का टर्निंग रेडियस है और ग्राउंड क्लियरेंस है इसकी 180 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है। बात करेंगे अब माइलेज की, तो इसमें आपको बीस पॉइंट एट नाइन के के एम पी एल की माइलेज मिलती है, जो कि कंपनी क्लेम करती है। तो बहुत ही बढ़िया माइलेज है। बात करेंगे अब इसके सस्पेंशन होगी, तो इसमें आपको फ्रंट सस्पेंशन मैकफर्सन स्ट्रट टाइप दिए गए हैं।
रियर सस्पेंशन आपको इसमें टॉरिजन बीम टाइप दिए गए हैं इसमें रियर सस्पेंशन।
और इसमें आपको फेंडर पे इंडिकेटर दिए गए हैं। साइड मिरर आपको बॉडी कलर मिलता है, डोर हैंडल भी आपको बॉडी कलर दिए गए हैं। यहाँ पे आपको कुछ डिज़ाइन मिलेगा देखने को जो कि, और ये रियर प्रोफाइल देख रहे हैं आप गाड़ी की, रियर प्रोफाइल से भी बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। रियर में आपको रूफ पे एंटीना दिया गया है, high mount stop lamp, Nexa का स्टिकर, एस का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है, इग्निस की बैजिंग दी गई है। ये टेल लैंप जो दिए गए हैं इसको आप देख ही रहे हैं, प्लेन शेप में मिलते हैं। रियर के बम्परों पे आपको चार पार्किंग सेंसर दिए गए हैं और दो रिफ्लेक्टर मिलते हैं रियर के बम्परों पे।
ये दूसरी साइड की प्रोफाइल है गाड़ी की। दूसरी साइड से भी बहुत ही बढ़िया लुक है गाड़ी का देखने में। देखिए, और इसमें आपको बात करें अगर सेफ्टी फीचर्स की तो इसमें आपको डुअल एयरबैग दिए गए हैं ABS with EBD ABS यानी anti lock brake system EBD यानी electronic brake force distribution. Centre locking door दिए गए हैं इसमें। पावर विंडो मिलता है आपको, फ्रंट के दोनों डोर पावर विंडो मिलते हैं। रियर के डोरों पे आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिलेगा। Seat belt warning light, engine immobiliser, pre tensioner and force limiter, speed sensing auto door lock. तो ये सारे सेफ्टी फीचर्स इसमें दिए गए हैं जो मैंने आपको बताए। और बात करेंगे अब इसके प्राइस की, तो इसमें आपको जो एक्स शोरूम प्राइस है वो जान लेते हैं। चार लाख नवासी हज़ार तीन सौ बीस इसका एक्स शोरूम प्राइस है। on road price की बात करें तो पाँच लाख साठ हज़ार सात सौ दस इसका on road price है। दिल्ली का प्राइस है जो मैंने आपको बताया। यहाँ से आप फ्यूल भरवाएंगे, बत्तीस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है। बैक डोर खोल लेते हैं, बूट स्पेस देख लेते हैं कैसा बूट स्पेस मिलता है। रियर पार्सल ट्रे नहीं मिलेगी आपको इसमें, कंपनी फिटेड बेस वेरिएंट है। ये आपका स्पेयर व्हील है जो कि one seventy five sixty five R पंद्रह इंचज़ का दिया गया है। तो स्पेयर व्हील आपको पंद्रह इंचज़ का दिया गया है। टू सिक्सटी लीटर का बूट स्पेस मिलेगा, यानी दो सौ साठ लीटर का बूट स्पेस मिलता है आपको इसमें। रियर डोर के interior में चलते हैं तो इसमें आपको ये वाला डोर भी मैनुअल ही दिया गया है। बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, स्पीकरों की जगह दी गई है। आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं स्पीकर। टूल किट है आपकी गाड़ी की। रियर सीटों के हेड आपको फिक्स्ड मिलते हैं, एडजस्टेबल नहीं मिलेंगे। अपोस्ट्री आपको और लेग रूम की बात करें तो बहुत ही बढ़िया लेग रूम है, लेग रूम की प्रॉब्लम नहीं मिलेगी आपको इसमें। वन लीटर की बोतल रखने का स्पेस दिया गया है। रियर पैसेंजर के लिए अपोस्ट्री की बात कर रहे थे तो डोर ट्रिमो से मैच करती हुई दिखेगी। ये वाला डोर भी आपको मैनुअल दिया गया है। बोतल रखने का स्पेस दिया गया है, स्पीकरों की जगह दी गई है। स्पीकर नहीं है, आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं। ग्रिप असिस्टेंट दिए गए हैं लेफ्ट राइट में। फ्रंट सीटों के हेड आपको यानी हेडरेस्ट के साथ दिए गए हैं। फ्रंट सीटों में देख ही रहे हैं आप। और जैसा कि मैं रियर पैसेंजर सीट पर बैठा हूं तो मैं फ्रंट डैशबोर्ड की एक लुक दे देता हूं, कैसा लगता है आपको फ्रंट डैशबोर्ड देखने में। फ्रंट डैशबोर्ड ऑल ब्लैक दिया गया है जो कि आपको अपोस्ट्री से मैच करता हुआ दिखेगा। रियर डोर का interior आपने देख ही लिया। तो यहाँ पे आपको देखिए चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी दिया गया है जो कि रियर के दोनों डोर पे आपको मिलता है चाइल्ड सेफ्टी लॉक। चलते हैं फ्रंट डोर के interior में।
तो वो इसमें आपको फ्रंट के दोनों डोर पावर विंडो दिए गए हैं ऑटो के साथ, जिसमें लॉक अनलॉक शीशों को भी लॉक कर सकते हैं आप। और ये ड्राइवर सीट आप देख रहे हैं, ये ओनली बैक एडजस्ट दी गई है ड्राइवर सीट, हाइट एडजस्ट नहीं मिलेगी आपको इसमें। ड्राइवर सीट देखिए, राइट साइड में आपको एसी वेंट्स दिए गए हैं, राउंड शेप में मिलते हैं। हेडलाइट टेबलिंग के स्विचेस दिए गए हैं राइट साइड में ही। बात करेंगे स्टीयरिंग व्हील की, तो इसमें आपको S R S airbag, S का मोनोग्राम क्रोम फिनिश के साथ दिया गया है। थ्री स्पोक व्हील के साथ मिलता है। टिल्ट स्टीयरिंग दिया गया है, जिसमें कि आप अपने हेड के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं स्टीयरिंग व्हील को up and down. Right side में हेडलाइट के लेफ्ट में वाइपर के कंट्रोल्स दिए गए हैं। और देखिए की देख लेते हैं, तो दोनों की आपको इसमें देखिए बिल्कुल सिंपल दी गई है, रिमोट की नहीं मिलती है आपको इसमें। बेस वेरिएंट गाड़ी है तो इसमें आपको सिंपल की दी, दी गई है। एम आई डी देख लेते हैं, तो इसमें आपको देखिए छोटी सी डिजिटल डिस्प्ले दी गई है जो आपको सारी इन्फॉर्मेशन देगी। कुछ वार्निंग लाइटें भी दी गई हैं, इसमें आपको डिस्प्ले में फ्यूल बताएगा, किलोमीटर क्लॉक जैसी चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। और इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलता आफ्टर मार्केट, आप इसमें लगवा सकते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम। नियर यहाँ पे आपको हज़ार्ड का स्विच दिया गया है, एसी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ आएंगे तो आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है, दो कप होल्डर रखने का स्पेस मिल जाए कंसोल कंसोल पे। ये gear lever five forward reverse के साथ, हैंड ब्रेक लीवर भी नॉर्मल दिया गया है इसमें। और ये आपको एक S R S air bag और दिया गया है जो कि को ड्राइवर साइड। ये आपका ग्लो बॉक्स है जो कि आपको डीपली यहाँ पे स्पेस दिया गया है ग्लो बॉक्स में, तो स्पेस की प्रॉब्लम नहीं मिलेगी, अच्छी गाड़ी है। और यहाँ पे आपको ये वाला डोर भी पावर विंडो बोर्ड रखने का स्पेस दिया गया है, साथ में स्पीकरों की जगह दी गई है, स्पीकर नहीं है इसके अंदर, आफ्टर मार्केट आप इसमें लगवा सकते हैं स्पीकर। और फ्रंट में आपको सनवाइज़र दिया गया है, साथ में ही रीडिंग लैंप और I R V M इसमें नॉर्मल दिया गया है। को ड्राइवर साइड सनवाइज़र दिया गया है इसमें और साथ में ही ग्रिप असिस्टेंट। तो interior आपने देख ही लिया। हुड खोल लेते हैं, चलते हैं इंजन रूम में। हुड खोलने का ऑप्शन ड्राइवर साइड यहाँ पे लीवर दिया गया है, तो हुड खोल लिया है हमने। आ गए हम इंजन रूम में। तो इसमें आपको देखिए फोर सिलेंडर गाड़ी है ये। हुड के इनसाइड ये कवर दिया गया है जो कि इंजन के वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है, जो कवर आपने देखा। तो इसमें आपको देखिए ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन दिया गया है। तो 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है आपको इसमें। ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन मिलेगा। बात करेंगे पावर की तो 82 bhp की पावर मिलेगी आपको छः हज़ार आर पी एम पे। अगर हम टॉर्क की बात करते हैं एक सौ तेरह एन एम की टॉर्क मिलेगी चार हज़ार दो सौ आर पी एम पे। सो फ्रेंड्स, ये था review Maruti Suzuki Ignis Sigma variant का। अगर आप इसके सभी वेरिएंट का रिव्यू देखना चाहते हैं सिग्मा डेल्टा जेटा का, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से आप सभी वेरिएंट का रिव्यू देख सकते हैं। तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, हेलमेट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।